Hello Economists तो यह Micro Economic Theory with Mathematical Exposition वीडियो सीरीज का Lecture 1 है और इसमें हम Cardinal Utility देखेंगे यही से Micro Economics की सुर्वात कर रहे हैं तो इसमें देखे Cardinal Utility आपने तो पढ़ा ही हुआ Graduation में कि इसमें Utility को हम मेजर कर सकते हैं Cardinal Terms में और Ordinal Utility में नहीं कर सकते हैं यहां पर हम Cardinal Utility को थोड़ा डिटेल में देखेंगे आपने सायद उतनी डिटेल में नहीं पढ़ाऊगा उतना explanation आपके कई बुक में भी दिया नहीं है जैसे मैं यहां अभी करणगा इससे बहुत क्लियर हो जाएगा Cardinal Utility कि समढ़ना इसलिए भी जरूरी है पर आले अजंचन ही देखते हैं क्योंकि यह पूरा आजंचन पर ही बेश्ट है तो यह rational का जंचन इसमसन माइक्रोइकनोमिक्स में या पूरे एकनोमिक्स में आपको अर्जल का मिलेगा कि economic isn't rational होता है तो यहां वी जो consumer है क्योंकि Cardinal Utility की बात कर रहे है अपने utility को maximize करना और उसके पास एक constraint भी है वो है income का यानि कि उसका income जो है वो given है, limited है उससे जादा वो खर्ट नहीं कर सकता उसी constraint को देखते हुए उससे अपनी utility को maximize करना है यही consumer का objective है जिसे हम rationality करते हैं यानि क्योंकि हमेशा हम चीजों को maximize नहीं करते हैं कभी-कभी हम चाहते हैं कि बस हमें जितना में satisfaction मिल जाए उतना काफी है लेकिन यहां पर हम assume करके चल रहे हैं कि हम maximize करते हैं और भी बहुत सारे factor हैं जिसके कारण हम अपने utility को maximize नहीं करते हैं maximum utility से कम पर ही रहते हैं इसलिए adjustment हम लेना पड़ता है कि हम मान के चलते हैं कि utility को consumer maximize कर रहे हैं और दूसरा है कि cardinal utility है मतलब कि इसे हम measure कर सकते हैं units में जैसे कि जो भी countable चीज़े हैं हम उसे cardinal unit में measure करते हैं जैसे 1, 2, 3, 4 यानि कि utility हमें 10 unit mille, 12 unit mille से measure कर सकते हैं ज्यादा कम की बात यहां नहीं है हम यह directly measure कर सकते हैं कि utility हमें कितनी मिली जो कि actually में satisfaction होता है आपको utility करते हैं वह actually measure नहीं कर सकते कोई measuring road नहीं है उसके लिए लेकिर फिर भी इस cardinal utility approach में यह मान के चलते हैं कि utility को हम money के term में measure करते हैं जैसे कि money जो होता है जैसे आगर आपके बास 15 10 rupees का कोई coin है तो उससे आपको 10 unit या 10 utility मिलती है और उसी के comparison में utility को measure करते हैं इसे ही काते हैं cardinal utility approach और दूसरा constant marginal utility of money अब यह assumption बहुत जरूरी है इसके बारे में अभी मैं और आगे बताँ का क्यों यह assumption बहुत जरूरी है जैसे कि देखिए मैंने कहा कि 10 rupees का अगर note मिले आपको तो उसकी utility 10 है फिर अगला 10 rupees का note अगर मैं आपको दूँ तो उसकी utility क्या होगे 10 ही होगे फिर अगला 10 देदू तो उसकी utility आपके लिए 10 होगे तो इसे कहते हैं कि marginal utility of money constant है अब constant नहीं है मतलब variable हो सकता है तो variable होने का मतलब क्या है इसे आप ऐसे समझें कि जिसके पास 100 रुपया है उसके लिए एक रुपय का क्या importance है और जिसके पास एक लाख रुपया है उसके पास एक रुपय का क्या importance है obviously बात है कि एक रुपया इसके लिए बहुत important नहीं है जिसके पास एक लाख है जबकि जिसके पास पूरे इसके इंकम का एक परसेंट है तो इसके लिए थोड़ा इसके रिस्पेक्ट रिलेटिवली इससे ज्यादा इंकोरेंट है तो इसे ही कहते हैं अगर यह वन से कम हो जाती है इसकी यूटिलिटी तो इसका मतलब यह है कि यूटिलिटी वैरी कर रही है जैसे जैसे इंकम बढ़ रहा है कम होते जाता है कि और यह मेरे य Mick något निए कम यह जा रहा है लेकिन कि कडिन यूटिलिटी अप्रोच में मान के सहां कि हर रूपय रूपया उसकी में बराबर हो जाहे हमारे पास इंकब एक लाग दो के हमारे लिए एक प्रुपया के इंपोर्टेंस उतना ही राता है हम एक रुपय से उतनी ही यूटिलिटी मिनती है तो इसे ही कहते हैं अब देखें डिमीनीजिंग माजनल यूटिलिटी क्या होता है तो कोई भी कमोडिटी आप जो कंज्यूम करते हैं तो जैसे ही आप ज्यादा और उसे ज्यादा करें लगते हैं तो पर यूनिट जो उसकी यूटिलिटी है वो कम होते जाती है जैसे अभी मैं मनी के बारे में बता रहा हूँ था कि 10 रुपिय का नोट्स आपके पास है ठीक है अगला 10 रुपिया आया तो आपके लिए 10 रुप त्यूति है यहां यूटिलिटी कॉंस्टेंट नहीं है जैसा मनी में कॉंस्टेंट है यहां क्या है कि जैसे माल लीजे की हम एपल कंस्यूम कर रहे हैं उससे हमें 21 younit utility मिल रही है है 1st apple में तो जब हम दूसरा यूणिल ऑफ एपल कंस्यूम करेंगे तो हमें 21 ने मिलेगी 21 से कम भी देगी यानि हो सकता है 28 उसी तरह जब हम तीसरे पर जाएंगे तो हमें हो सकता है 18 मिले 14 पर जाएंगे तो हो सकता है 15 मिले 5 पर हो सकता है कि सिर्फ 11 यूनिट ही यूटिलिटी मिले और 6 यूनिट मिले और साथवे यूनिट में हमें कोई utility ही न मिले और आठवे में हमारी utility क्या हो जाए negative हो जाए minus 7 हो जाए negative हो जाए ऐसा भी हो सकता है क्योंकि कोई चीज़ जब जब आप ज़रों से ज़्यादा consume कर लगते हैं तो वो आपके लिए harmful हो जाती है यानि कि उससे जो आपको utility नहीं मिलती है आपको dis utility मिलती है तो इसे ही कहते हैं क्या marginal utility diminishing marginal utility यानि कि हार unit में utility कम होती जाती है किसी commodity की तो इसे diminishing marginal utility हम कहते हैं तो यह उमिद करता हम आप सबज गये होंगे और फिर देखे utility depends on quantity consume यानि कि utility सिर्फ किस बार पर depend करती है quantity पर अगर आपके पास ज्यादा quantity है किसी community की तो आपकी utility भी पहले से ज्यादा होगी ज्यादा या कम जो भी होगी वो उसके quantity पर depend करती है other factor जैसे season हो गया या फिर social factor हो गया या बहुत सारे factor होते हैं जो utility को decide कर सकते हैं लेकिन हम यहाँ आपके चलते हैं कि utility सिर्फ एकी चीज़ पर depend करती है वो है quantity of the commodity तो यही सारे assumption है जो हम कार्ड़ लेकर चलते हैं और अब चलिए अब हम देखते हैं कि इतना तो ठीक है लेकिन consumer इसमें optimum choices में क्या होता है यान कि यह जो हम देख रहे हैं इसमें decision rule क्या है मतब consumer कैसे decision लेना है लेता है कि उसे कितनी unit consume करना है तो अब यहां देखिए यह थोड़ा समझनी वाली बात है यह सभी जगह लिखा हुआ है books में आप Quartzionist की book यह जो मैं पढ़ा रहा हूं Quartzionist की microeconomist Quartzionist की book का page number 14 देखेंगे तो उसमें cardinal utility theory दी हुए लेकिन यह explanation आपको वहार नहीं दिलेगा क्योंकि यह मैंने उसमें जो lines लिखी थी उसे ही explain किया है कि कैसे consumer decide करता है कि वो कितने unit consume करेगा तो जो book में लिखा है इतना लिखा है कि consumer का decision rule यहीं है कि जो marginal utility of commodity है वो जब price के बराबर हो जाती है तो वही consumer का equilibrium point होता है अब जैसे देखिए यहाँ देखिए कि consumer अगर first unit consume करता है तो उसे 21 unit utility मिलती है और commodity का price है 15 rupees यानि कि आप यहाँ पे जो PX है 15 rupees मान की चलिए यानि कि consumer अगर कोई एक unit consume करता है यह apple ही है मान दीजिए कोई एक apple purchase करता है first apple purchase करता है तो उसे 20 unit utility मिलती है यानि कि 15 unit अगर वो अपने पास रख लेता है तो उसे जो utility मिलेगी वो 15 unit होगी लेकिन अगर वो apple खरी लेता है तो उसकी utility 21 unit मिल लेगी यानि कि utility उसे जादा मिल रही है तो वो क्या करेगा वो apple purchase कर लेगा इची तरह दूसरा apple purchase करने पर उसे 20 unit utility मिलेगी तीसरे पर 18 मिलेगी और चोधे पर 15 मिलेगी जो कि उसके वो जो प्राइस है एपल का उसके बराबर है यानि कि यहाँ utility margin utility जो है 15 है और प्राइस भी 15 है तो इतना ही commodity consumer consume करेगा उससे जादा नहीं करेगा यहीं decision rule होता है लेकिन देखिए इसमें एक चीज आपको समझना है कि ऐसे decision कैसे ले सकता है आप तो देखी क्योंकि आप जब देखेंगे इसमें तो अगर और commodity consume करेगा तो उसकी टोटल utility बढ़ जाएगी जैसा कि मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ इस table में दिखाता हूँ कि जैसे देखी यहाँ टोटल utility क्या हो रहे है टोटल utility बढ़ते जा रहे है तो इस तरह से टोटल utility अब क्या देख रहे हैं यह बड़ी रहे है घट नहीं रहे है और ऐसा नहीं है कि कभी नहीं घटेगी यह घटेगी लेकिन आप गौर करेंगे तो आप देखेंगे कि utility घटेगी कब सेवंथ यूनिट के बाद लेकिन हम क्या बोल रहे हैं कि consumer फॉर्थ यूनिट ही consume करेगा क्योंकि यह utility 15 उसको मिल रही है यह इसके price के बराबर है अगर अगला वो करेगा तो इसकी utility एक्चुली total utility 70-85 हो सकती है लेकिन फिर भी वो इतना ही consume करेगा अब वो क्यों करेगा मैं आपको बताता हूं क्यों consumer यह ज्यादा utility बढ़ रहा है उसकी total utility फिर भी वो consume क्यों करेगा क्योंकि देखिया अभी यह maximum utility पर पहुंचा नहीं है अभ अभी वो 6th, 7th unit consume करेगा यहाँ पर तब वो maximum utility 91 पर पूचेगा लेकिन हम कर रहे हैं कि यहाँ marginal utility price के बराबर होने पर ही consumption वो stop कर देगा इस commodity का तो यह कैसे है इसे हम थोड़ा समझते है क्योंकि इसका explanation आपको शायद नहीं मिलेगा करी अगर मिल गया तो मुझे भी कि जैसे देखिए consumer के पास मान लेजी 100 रुपीज है तो जब वो 0 unit consume कर रहा है तो उसके पास 100 रुपीज है और उससे जो utility उसको मिल रही है वो भी इतनी ही मिल रही है क्योंकि हमने कहा था money के बराबर ही utility उसको मिलेगी 100 रुपीज से utility 100 मिल रही है अब देखिए अगर वो एक commodity purchase कर लेता है 15 रुपीज देखर तो उससे 21 utility मिलेगी तो उसके लिए अच्छा हुआ कि ये 15 रुपीज जो राक राही से अच्छा हुआ वो spend कर दे और 15 रुपीज के जगा पर ये 21 utility लेगी तो इसका मतलब उसके पास 85 रुपीज बचेंगी औ और 50 रुपीज से उसने क्या क्या एपल पर्चेस कर लिया जिससे उसको 21 utility मिले जाती है अब उसके पास 70 रुपीज बचे हैं और उसकी total utility ये जो money से 70 utility मिल रही है और उसने 2 commodities उसके उसने पर्चेस किया है 30 रुपीज देखर क्योंकि उसके पास 100 रुपीज थे 30 रुपीज में 20 और 21 ये नि 41 utility consume कर लिये जिसको 70 में जोननी के बाद आपको यहां 111 मिलेगा इसी तरह अगर वो तीसरी commodity खरीद ले तो उसकी total utility क्या हो जाएगी 41 में आप 188 कर दिजेगा और 55 उसमें प्लस कर दिजेगा क्योंकि जो उसके पास money पड़ा हुआ है 55 उससे भी 55 unit utility मिल रही है तो इस तरह से total 140 मिल रही है इसी तरह फिप्थ unit consume करेगा तो क्या होगा उसका फॉर्थ unit consume करेगा तो उसके पास money 40 unit बचेगा और उसके पास commodity यहां पे 4 unit की हो जाएगी जिसको जिसकी utility add करने पर यहांनि सबको add करने पर और money की utility add करने पर आपको 114 utility मिलेगी तो इस तरह से यह utility जो मिल रही है यह fourth unit पर जाके maximum हो जाती है अगर consumer इससे ज्यादा consume करता है तो total utility घटने लगी तो यह तो बेखुफी ही होगी क्योंकि यह rational behavior नहीं कालाएगा क्योंकि हमने क्या माना था कि consumer maximize करता है तो maximize करता है इसका मतलब वो four unit से ज्यादा consume नहीं करेगा और जब fourth unit है तो यह जो देख रहे हैं आप marginal utility यहानि कि पर unit जो उसे utility मिल रही है वो utility और consumer का price यहाँ पर बराबर है 15 rupees price था और 15 rupees utility मिल रही है fourth में और यहाँ पर वो total utility 114th consume करता है तो यह decision rule है कि इसका cardinal utility तो उमीद करता हूँ यह चीज़ आपको समझ में आगे होगी अब थोड़ा सा इसका graphical explanation पर हम चलते हैं आप जैसे देखे कि यह जो देख रहे हैं आप quantity 9 unit तक दी हुई है और फिर marginal utility आपकी दी हुई है यहाँ पर first unit में 21 है second में 20, third में 18 और fourth में 15 तो इस तरह से utility आपको पूरी दिये हुई है एक बार utility, marginal utility minus में ही जाजाती है यह कि dis utility जब हो जाती है जब harmful हो जाती है कोई चीज़ आपकी तो यहाँ पे देखिए कि यहाँ पे मैंने money utility को add नहीं किया है तो यहाँ पे जो maximum point होगा वो 7th unit पे होगा यहाँ पे हाँ अगर मान के चले कि consumer पास ज़्यादा money नहीं है बस जितना खरेच सकता उतना ही है तब यहाँ 91 पे आके उसका maximum होगा total utility लेकिन money का हमने उपर मान के चला था कि money उसके पास ज़्यादा है तो money की भी utility को हम जोड़ेंगे total unit में लेकिन यहाँ आँ नहीं जोड़ें तो इस तरह से जब आप करेंगे सारी utility को जोड़ते जाएंगे जैसे देखिए first unit से 21 मिली second unit से 21 plus 20 यानि 2 unit में उसको 41 utility मिली इस तरह 3 unit में 21, 20, 18 plus 59 total utility उसकी बनती है तो इस तरह से उसकी utility बढ़ते जाती है 7th unit तक यानि कि जब marginal utility 0 होती है तब क्या होता है जो total utility है वो maximum होती है यानि कि marginal utility जब 0 होती है तो total utility क्या होती है maximum होती है और जब marginal utility माइनस हो जाती है तो total utility क्या होती है fall कर लेती है गिरने लगती है यानि कि घटने लगती है और जब तक marginal utility positive रहती है total utility क्या होती है वो बढ़ती है तो ये relationship है marginal utility और total utility का अब इसे हम थोड़ा graphically भी देख सकते हैं जैसे कि आप इस नीचे वाले graph में देख सकते हैं कि total utility जैसे जैसे आप unit consume कर रहे हैं उस तरह से बढ़ते जारी है ये है आपका quantity, commodity का 1, 2, 4, 6, 8, 10 तो इस तरह से total utility बढ़ते जारी है और यहां maximum हो जारी है कब 9 unit पर आने पर यानि कि 9 unit यहां पर आने पर utility क्या हो जाती है वो, sorry, 97 unit पर यानि कि 7 unit पर आने पर utility क्या हो जाती है maximum हो जाती है ठीक, और उसके बाद देखें यह marginal utility हम जैसा कि देख रहे थे हर unit के बाद घड़ते जाती है जैसे 2 unit में इतनी marginal utility आपको मिल रही थी और 4 unit में इतनी मिल रही है 6 unit में इतनी, यानि कि marginal utility गढ़ते जाती है और एक point पर जाने के बाद, यानि 7 के बाद वो क्या हो जाती है 8 और 9 के लिए negative भी हो जाती है तो यह जो आप axis देख रहे है quantity axis जो आप देख रहे हैं इससे नीचे चली जाती है marginal utility अब इतना हुए, अब एक चीज और demand curve इससे कैसे draw किया जाता है तो जो demand curve होता है cardinal utility approach में ये marginal utility का ही positive portion होता है यानि कि इससे उपर वाला इस axis से उपर वाला जो portion होता है यही होता है demand curve अब इससे तो demand curve को आप समझें कि कैसे demand curve इससे हमने draw कर लिया अब जैसा कि मैंने आपको कहा था कि utility क्या है money के term में measure की जाती है तो अगर first unit में 21 unit utility मिल रही है अगर first apple में तो वो maximum कि इतना pay करने के लिए तयार है 21 वो pay करने के लिए तयार है क्योंकि money से भी उसको 21 unit utility ही मिलती है तो वो 21 से ज़्यादा spend नहीं करेगा यानि कि अगर apple apple का price 21 हो जाए तो वो एक apple ही purchase करेगा जैसे कि आपके हाँ देख सकते हैं अगर ये price है अगर apple का price 21 हो जाए तो consumer एक unit ही purchase करेगा उसी तरह अगर 20 हो जाए तब क्या करेगा apple का price अगर 20 हो जाए माल लीजिए तो क्या करेगा consumer 2 unit consume करेगा यानि कि यहाँ पर जाकर ये consume करेगा 2 unit consume करेगा इसी तरह 18 हो जाए apple का price तो 3 unit तक वो consume करेगा क्योंकि 3 unit से उसको utility कितनी मिल रही थी 18 मिल रही थी तो इसी तरह करके एक पुरा demand करव हम रोग कर सकते हैं तो यहीं funda है marginal utility और demand का कि यह relation होता है जो marginal utility का positive portion होता है यह जब तक marginal utility positive है वही क्या कर लाता है वही demand कर लाता है तो syllabus का जो दो portion है IES का वो हमने यहाँ पर देखा मैं एक बार syllabus भी दिखा देता हूँ आपको क्योंकि इसी में मैंने सब लिख के रखा हुआ है यहाँ पर आप देख सकते हैं यह IES का syllabus है और आपको क्या पढ़ना था आपको पढ़ना था cardinal utility analysis और marginal utility and demand तो यह हमने आपको बता दिया अब अगले में हम देखेंगे indifference curve consumer surplus को भी हम राने देते हैं बाद में देखेंगे लगिना अब अभी indifference curve analysis देखेंगे utility function यह सब चीजे देखेंगे उसके बाद consumer surplus पर भी हम आएंगे तो मिलते हैं अगले वीडियो में यानिकी lecture 2 thank you for joining this video और एक बाद यह वीडियो teach me in classroom के लिए है जो लोग अब यूट्यूब के देख रहे हैं वो description में दिये गए details से teach me in classroom जोई कर सकते हैं thank you again